Jai Guru Ji संगत जी। सबसे पहले शुक्राना मेरे गुरु जी का, जिन्होंने फिर से मौका दिया है आप सबसे अपना सत्संग शेयर करने का। कहा जाता है, गुरु जी का कहना है कि अगर आप अपना सत्संग शेयर करते हो या किसी का सत्संग सुनते हो, आपके बहुत से सवालों के जवाब भी मिलते हैं और मैसेज भी मिलता है और उसका भी भला होता है जो सुनता है और जो सुनाता है उस सत्संग को। इसलिए संगत जी, अगर आप किसी भी रूप में लिखित या ऑडियो के रूप में अगर आप अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर शेयर होगा। एक फ़ोन नंबर दिया जाएगा, आप उसके WhatsApp पे अपना सत्संग भेज सकते हैं। मैं अपना सत्संग शुरू करती हूँ। संगत जी, मुझे नहीं पता कि मैं गुरु से कब जुड़ी, लेकिन मुझे मंथ याद है। हो सकता है गुरुजी ने मुझे पिछले जन्म से भी जोड़ा हो अपने साथ। और मैं हमेशा चाहती थी कि मैं भी कोई गुरु हूँ, मेरे अपने गुरु हूँ, जिसको मैं खूब मान पाऊँ, लेकिन भगवान के रूप में गुरुजी सामने आए। दो तीन साल पहले की बात है, जून की। उस वक्त मेरी एक फ्रेंड ने मुझे सत्संग पे बुलाया जब मैं गुरुजी के बारे में कुछ नहीं जानती थी। उन्होंने कहा, आप एक बार आना और आपको बहुत अच्छा लगेगा उस सत्संग पे आके। जब मैं उस सत्संग में गई तो मुझे नहीं पता था कि माथा टेकते हुए पैसे नहीं रखते हैं वहाँ पे। तो मेरी फ्रेंड ने मुझे इशारा किया कि कुछ नहीं रखना, माथा टेको। मैंने माथा टेका और जब मैंने चारों तरफ देखा, इतना सुंदर दृश्य लगा, फूलों की सजावट, गुरु जी का सिंहासन, बहुत अच्छा लगा। मैं और मेरा बेटा जो कि छोटा था, जाकर बैठ गया गुरु जी के पास। वहाँ जब हम गद्दी के पास ही बैठे हुए थे तो बीच में स्नैक प्रसाद आया और बाद में लंगर प्रसाद भी मिला। सबने बहुत डांस भी किया, नाचे सब। खुशी बहुत थी उस घर के अंदर, पॉजिटिविटी बहुत थी उस घर के अंदर, क्योंकि वहाँ गुरुजी का वास था। और मेरी फ्रेंड ने मुझे पहले ही कहा था कि तुम्हें एक पीस ऑफ माइंड मिलेगा वहाँ पे आके, एक शांति मिलेगी। संगत जी, इस दुनिया में हर कोई परेशानियां सबके पास हैं और सबको किस चीज़ की ज़रूरत है? एक शांति की, एक पीस ऑफ माइंड की, एक रिलैक्सेशन की।
एक पॉजिटिविटी की। जब हम गुरु जी के चरणों में आते हैं तो वो पॉजिटिविटी, वो पीस ऑफ माइंड हमें ज़रूर मिलता है। और जब पहली बार मैंने वो सत्संग, उस सत्संग में गई थी तो मुझे इतना अच्छा लगा था, बहुत अच्छा लगा था कि मुझे ऐसा लगा बड़ा सुकून महसूस हुआ। और जब मैंने वहाँ पे जो उनके भजन सुने, शुक्र करा, वो सत्संग में जो भजन बोले गए थे, सुने गए थे, उसको मैं हमेशा सुनती रहती थी। और मेरा मन करता था मैं इनको अपना गुरु बना लूं। और मेरा मन होता था कब सत्संग आए और कब मैं जाऊं। लेकिन जैसे गुरु जी की मर्जी, जैसे वो चाहते हैं, हम उसमें मंजूरी हमारी, वो जैसा उनको पसंद है हमें उसमें ही आगे चलना चाहिए। जून के बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर बीत गया। मैं हमेशा उनके भजन सुनती थी। उस दौरान दिसंबर में हमारे घर के जो कि मेरे भाई हैं, उन्हें किसी ने बताया गुरुजी के बारे में और वो बड़े मंदिर भी गए। धीरे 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 हमारे घर में सबने गुरुजी को मानना शुरू कर दिया। और गुरुजी ने मुझे दो साल के बाद 2023 में जनवरी में बड़े मंदिर बुलाया था। जो कि मैं हमेशा गुरुजी को कहती थी, गुरुजी मुझे भी आप बड़े मंदिर बुलाओ, आप सबको बुलाते हो, आपने कभी मुझे नहीं बुलाया। और वहाँ का दृश्य तो आप सबको पता ही है, बहुत ही मनमोहक, दिल को सुकून देने वाला। अब मैं छोटा सा सत्संग आपको बीच में बता रही हूँ, जो कि हो सकता है कुछ लोगों को कोइंसिडेंस लगे, कुछ लोगों को फनी लगे, लेकिन जब मैं उनसे जुड़ी तब उस वक्त मैं हमारे घर में गुरुजी का स्वरूप आया तो हमने कहा गुरुजी हमारे घर आ चुके हैं। हम बहुत खुश थे सब। हमारे कमरे के बिल्कुल सामने गुरुजी का स्वरूप था, जैसे हम बाहर निकलते हैं हम उनके दर्शन कर सकते हैं, करते हैं हमेशा, माथा टेकते हैं उनको। तो मेरा जिंदगी में संगत जी कभी भी कभी लकी ड्रॉ या कभी कुछ भी ऐसा नहीं आया जो कि मैं बताने जा रही हूँ आपको कि कैसे मेरा एक गुरु जी की कृपा से कुछ फ्री ड्रॉ निकला। फनी इसलिए कि आप सोचेंगे कि ये सत्संग क्यों शेयर हो रहा है इस तरह से, क्योंकि मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि जब मैं लाइव कुछ शॉपिंग कर रही थी, उस लाइव शॉपिंग के अंदर ये था कि अगर आप वीडियो को शेयर करते हैं तो आप एक फ्री गिफ्ट के हकदार होते हैं अगर आपका ड्रॉ निकलता है तो। तो गुरुजी का स्वरूप बिल्कुल मेरे बेडरूम के सामने था। मैंने कहा गुरुजी आप आज हमारे घर आए हैं, तो ऐसा हो सकता है कि हमारा भी लकी ड्रॉ निकले, मेरा भी निकले और मुझे मुझे भी कोई गिफ्ट मिले। कभी मेरे साथ ज़िंदगी में नहीं हुआ। तो गुरु जी ने अपनी प्रेजेंस शो कर दी उसी वक्त। पंद्रह बीस मिनट के बाद अनाउंसमेंट हुई उसी लाइव शॉपिंग के अंदर ही। Ruchika Arora. मैं हैरान थी। मैं Jai Guru Ji, Shukrana Guru Ji कि ये क्या हुआ? मैंने तो भी आपसे बात ही की है, आपने अपनी प्रेजेंस मुझे शो कर दी। तो उसमें साथ साथ अनाउंस हुआ, अपना एड्रेस भेजिए ताकि हम आपको गिफ्ट भेज सकें। दो दिन के अंदर वो गिफ्ट आया, बड़ा प्यारा सा गिफ्ट आया, जो कि फ्री था, जो कभी आज तक नहीं मिला कभी भी, ऐसा कभी ड्रॉ नक्की निकला ही नहीं। तो गुरुजी ने पहली प्रेजेंस तब शो की थी। अब हो सकता है ये फनी हो, कोइंसिडेंस लगे, लेकिन ये उन्हीं की मंजूरी से, उन्हीं की मर्जी से था, उन्हीं की प्रेजेंस उसके अंदर शामिल थी। क्योंकि मैंने उनकी तरफ देखा, मैं गुरुजी आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ, क्या ऐसा हो सकता है कि मेरा भी कभी लकी ड्रॉ निकले? तो उसी वक्त वो निकल गया। Jai Guru Ji उस चीज़ के लिए शुक्राना। गुरुजी ने काफ़ी बार तो नहीं कह सकती, एक बार जिसे मैं पूर्ण तरीके से बोल सकती हूँ, उन्होंने मुझे सर्प दर्शन दिए, जो कि आप इसी मैंने पिछले अपने सत्संग में शेयर किया है कि ड्रीम दर्शन किस तरह से उन्होंने मुझे दिए और मेरे गले का उपचार किया था। आज मैं ही अपनी वाणी को विराम देती हूँ। गुरु जी की आज्ञा से ये शेयर हुआ है, सत्संग शेयर हुआ है, और आगे अगर आप लोग शेयर करना चाहते हैं आप भी भेज सकते हैं। और जो जो मैं और भी काफ़ी कुछ शेयर करना चाहती हूँ जो मैं अपने अगले सत्संग में करूँगी। तो सभी संगत जी बोलते हैं सब, Jai Guru Ji, Shukrana Guru Ji, अनंतम अनंतम Shukrana Guru Ji, हर सांस का Shukrana Guru Ji, हर चीज़ के लिए शुक्राना। आप हैं तो हम हैं गुरु जी, Shukrana Guru Ji, Jai Guru Ji.